IDFC first bank एक ऐसा बैंक है जिस बैंक में मेरा कोई भी अकाउंट नहीं है, फिर भी मैंने यहाँ पर एक, दो, तीन, चार नहीं बल्कि पांच बार लोन के लिए अप्लाई किया और पांचों बार मुझे यहाँ पे अच्छा खासे लोन का अमाउंट दिया गया है। फिलहाल मैं आपको पहले लोन का अमाउंट दिखाऊंगा, इसके बाद ये बताऊंगा कि भाई मैंने यहाँ पे लोन किस तरीके से अप्लाई किया। एक बात मैं आपको स्टार्टिंग बता के चलता हूँ, यहाँ पर मैंने किसी भी लोन के लिए कोई भी इनकम प्रूफ नहीं दिया। जैसे मैंने अपने यहाँ पे सिक्योरिटी पिन डाला, मैं लॉगिन होऊंगा तो सबसे ऊपर के साइड में आपको देखने को मिल जाएगा प्री अप्रूव्ड लोन ऑफर, जो कि एक लाख साठ हजार रुपए का है। नीचे की तरफ जाएंगे तो आपको यहाँ पे लोन का ऑप्शन मिल जाएगा। सिंपल मैं लोन पे क्लिक कर देता हूँ। जैसे मैंने लोन पे क्लिक किया तो आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा एक लोन और ऊपर देखने को मिल जाएगा व्यू ऑल लोन। सिंपल से हम व्यू ऑल लोन पे क्लिक कर देंगे तो अभी देखेंगे जो मैं आपको यहाँ पे लोन दिखा रहा हूँ ये सारे क्लोज लोन है, यानी कि मैंने पैसे ले लिए और टाइम से रीपेमेंट कर दिया। जो सबसे पहला लोन था मेरा यहाँ पे एक लाख एक हजार पांच सौ रुपए का था, दूसरा यहाँ पे इक्यासी हजार रुपए का था, तीसरा एक लाख चौवन हजार रुपए का था। और ये तीनों लोन लेने के बाद मैंने टाइम से रीपेमेंट कर दिया। और करंट टाइम के बारे में बात करूँ, आप देखिएगा पर्सनल लोन मेरे लिए एक्सटेंशन हो चुका है जो कि एक लाख साठ हजार रुपए का है, यानी कि एक लाख साठ हजार रुपए का लोन अभी के अभी मैं यहीं पर ट्रांसफर कर लूंगा और करीब कुछ सेकंड कुछ मिनटों के अंदर मेरे बैंक अकाउंट में आ जाएगा और कोई भी डॉक्यूमेंट्स वगैरह देने की यहाँ पे जरूरत नहीं पड़ेगी। इसके अलावा ऊपर की साइड में देखेंगे यहाँ पर मुझे एक पे लेटर भी दिया गया जिसकी लिमिट यहाँ पे पचास हजार रुपए है। लेकिन आपको सबसे जेन्युइनली बात बताऊं मैं, मेरा कोई बैंक अकाउंट नहीं है और यहाँ पर मेरा इससे पहले तक कुछ भी लिया नहीं है। छोटा सा रिलेशन है वो भी IDFC first bank के साथ, कोई मेरी रिश्तेदारी नहीं है इनके साथ, ऐसा कुछ मत सोचिएगा। सिर्फ मेरे पास IDFC first bank का मिलेनिया क्रेडिट कार्ड है। यहाँ पर जो मेरा आईडीएफसी बैंक का मिलेनिया क्रेडिट कार्ड है उस क्रेडिट कार्ड की लिमिट मात्र इक्यासी हजार रुपए है। अब ऐसा मत सोचना कि मैं इक्यासी हजार रुपए हर महीने यूज करता हूँ, तो ऐसा नहीं है, बल्कि हर महीने में दो हजार, चार हजार, पांच हजार रुपए यूज करता हूँ, टाइम से रीपेमेंट कर देता हूँ। फिर मैंने पहला लोन अप्लाई किया, इसके बाद से जब मैंने उसको रीपेमेंट टाइमिंग से कर दिया, इसके बाद मेरे को बार बार यहाँ पे लोन देते गए और मैं लोन को लेता गया। अभी करंट टाइम में भी एक लाख साठ हजार रुपए का अप्रूवल पड़ा हुआ है, जब मर्जी करे तब उसको मैं ले सकता हूं। और यहाँ पे सबसे मजे वाली बात यह है कि एक बार भी मैंने यहाँ पे कोई भी इनकम प्रूफ नहीं दिया है, इस बात का जरूर ध्यान रखिएगा। सो आज की इस वीडियो में बात करने वाले हैं कि आप यहाँ पे किस तरीके से लोन के लिए अप्लाई कर पाओगे। अब जरूरी बात यह कर लेते हैं भाई, जरूरी नहीं है कि सबके पास यहाँ पे बैंक अकाउंट हो या पहले से कोई रिलेशन हो, और ये भी जरूरी नहीं है कि सबके पास यहाँ पे क्रेडिट कार्ड हो, और ये भी जरूरी नहीं है सबका सिविल ठीक ठाक हो। तो इस लोन को हम किस तरीके से अप्लाई करेंगे, अब मैं एक काम करने वाला हूं, यहाँ पर यहाँ पर लोन को अप्लाई करने की जो प्रोसेस बताने वाला हूं वो इंडिविजुअल बताऊंगा, यानी अगर आप इनके पहले से कस्टमर हैं या नहीं है, bank account credit card loan है या नहीं है, तो भी आप यहाँ पे लोन के लिए अप्लाई कर पाएंगे। और अब ये देखेंगे कि अब मुझे यहाँ पर कितना लोन का अमाउंट दिया जाता है जब मैं एक फ्रेश कस्टमर की तरह यहाँ पे अप्लाई करके देखूंगा। तो सो दोस्तों मैंने डिस्क्रिप्शन लिंक डाल दिया, जैसे आप उस पर क्लिक करेंगे आप इस पेज पे आ जाएंगे। यहाँ पे लोन को अप्लाई करने से पहले ये देख लेते हैं कितने तक का लोन आपको मैक्सिमम मिल सकता है, यानी कि सभी कस्टमर के लिए। अगर आप एक सैलरी वाले पर्सन है तो आप यहाँ पे देखेंगे बीस हजार रुपए से लेकर के एक करोड़ रुपए तक का आप लोन ले सकते हो। वहीं अगर आप यहाँ पे सेल्फ एम्प्लॉयर हो तो आप देखेंगे यहाँ पे नौ लाख रुपए तक का लोन ले सकते हो।
डॉक्यूमेंट्स के बारे में बात करें तो आपके पास पैन कार्ड हो, वोटर कार्ड हो, आधार कार्ड हो या फिर पासपोर्ट या ड्राइविंग लाइसेंस हो, ओवरऑल मिला जुला करके आपके पास पैन का आधार कार्ड होना चाहिए। तीसरी चीज ध्यान में रखिए, यहाँ पे पूछा जाता है कि बैंक स्टेटमेंट भी आपके पास होना चाहिए। हालांकि एक बात बड़ा क्लियर करना चाहूंगा, अगर आपके पास पहले से कोई रिलेशन इनके साथ हो सकता है आपको कोई भी डॉक्यूमेंट्स वगैरह यानी इनकम प्रूफ वगैरह देने की जरूरत ना पड़े या स्टेटमेंट भी देने की जरूरत ना पड़े। दूसरा ऑप्शन ये है अगर आपका सिविल ठीक ठाक है तो भी शायद आपको यहाँ पे कोई इनकम प्रूफ या स्टेटमेंट न देना पड़े। और जो यहाँ पे तीसरा ऑप्शन है वो यही है कि अगर आपका सिविल ठीक ठाक नहीं है तो हो सकता है आपको यहाँ पे स्टेटमेंट या फिर इनकम प्रूफ भी देना पड़ सकता है। तो ये चीज मैं आपको पहले बता के चल रहा हूँ ताकि ऐसा ना लगे यार कि आपने पहले कोई चीज भी क्लियर नहीं किया है। सो दोस्तों यहाँ पर सबसे पहले आपको अपना current residential pin code enter करना है। जैसे आप इस पर क्लिक करके अपना पिन कोड एंटर करेंगे, अगर आपके पिन कोड पे यहाँ पे सर्विस अवेलेबल होगी तो सिंपल से आपको ग्रीन टिक आ जाएगा। इससे पता चल जाता है भाई आपको यहाँ पे लोन मिल सकता है या कि नहीं मिल सकता आपके एरिया के हिसाब से। अगर मान लिया ग्रीन टिक नहीं आता इसका मतलब आपके एरिया में सर्विस नहीं है, तो आप इसके आगे यहाँ पे अप्लाई ही नहीं कर पाओगे। तो अच्छी बात तो यह है कि आपको इतनी पूरी मेहनत करना, पूरा फिलअप करना, उसके बाद पता चले, उससे अच्छा कि आपको यहाँ पहले पता चल जाता है। इसके जस्ट बाद देखेंगे आपको अपना मोबाइल नंबर एंटर कर देना है और अपना डेट ऑफ बर्थ एंटर कर देंगे। टर्म कंडीशन बॉक्स मिलेगा, उस पर क्लिक करके सिंपल से आप कंटिन्यू पे क्लिक कर सकते हैं, लेकिन करना नहीं है। जैसे आप नीचे की तरफ आएंगे आपको बता दिया जाता है कि अगर आप यहाँ पे लोन लेते हो तो मिनिमम आपको यहाँ पे 10.75% का इंटरेस्ट देना पड़ सकता है। मैक्सिमम के बारे में बात करें तो 36% आपको देना पड़ सकता है। हालांकि जब हम यहाँ पे लोन के लिए अप्लाई करेंगे, अगर अप्रूवल आता है तो वहां पे हमें पता चल जाएगा भाई हमें कितना महंगा पड़ता है, कितना सस्ता पड़ता है, फिर हमें कितने रेट ऑफ इंटरेस्ट पे ये लोन दिया जाता है। और ट्यूनर टाइम के बारे में बात करें तो मिनिमम आप छह महीने के लिए लोन ले सकते हो, मैक्सिमम आप यहाँ पे चौरासी महीने तक के लिए भी लोन ले सकते हो। फिलहाल अगर आपने सारा कुछ देख सिंपल आपको कंटिन्यू पे क्लिक कर देना है। जैसे आप कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे इसके बाद आपको देखेंगे कि आपके मोबाइल नंबर पे ओटीपी आएगा, ओटीपी डाल देंगे। ओटीपी डालने के बाद सिंपल आपको नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। इसके बाद देखेंगे यहाँ पर आपको अपने पैन कार्ड का नंबर इंटर कर देना है, फिर आप चाहें तो पैन कार्ड की फोटो खींच के भी यहाँ पे अपलोड कर सकते हैं। इसके बाद सिंपल आपको वेरीफाई पे क्लिक कर देना है। इसके नेक्स्ट पेज पे देखेंगे कि आपको यहाँ पर पेंसिल का आइकन मिलेगा, उस पर आप क्लिक करेंगे तो इसके बाद आपको यहाँ पे काफी सारी चीजें फिलअप करने के लिए ऑप्शन मिल जाएगा, जिसमें कि सबसे पहला यह है कि आपको पर्सनल डिटेल फिलअप करना है, जिसमें कि आप मेल फीमेल जो भी होंगे आप उसको एंटर कर लेंगे। और आपके पैन कार्ड के अकॉर्डिंग देखेंगे कि आपके यहाँ पे फुल नेम, आपका डेट ऑफ बर्थ दिखा दिया जाएगा। इसके बाद यहाँ पर आपको अपनी पर्सनल ईमेल आईडी डाल लेना है, सिंपल सा कंटिन्यू पे क्लिक कर देना है। इसके बाद दोस्तों देखेंगे यहाँ पर आपको अपना कंप्लीटली रेसिडेंटल एड्रेस को फिलअप कर लेना है। फिर आपसे पूछा जाता है कि भाई जो आपका परमानेंट एड्रेस है और जो रेसिडेंटल एड्रेस दोनों सेम है क्या, तो सेम है तो आप टिक पे क्लिक कर दीजिए, अगर सेम नहीं है तो आप यहाँ पे अपना सेकेंडरी एड्रेस पे फिलअप कर सकते हैं। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपसे इंप्लॉयमेंट टाइप पूछा जाता है कि आप सैलरी पर्सन हो या फिर सेल्फ एम्प्लॉयर हो। अगर आप कोई जॉब वगैरह करते हो आप सैलरी सेलेक्ट कर लीजिएगा, अगर आपको अपना कोई बिजनेस वगैरह तो आप यहाँ पे सेल्फ एम्प्लॉयर सेलेक्ट कर लेंगे। इसके बाद यहाँ पे पूछा जाता है कि भाई जो आपकी कंपनी से मान लो मैंने सैलरी सेलेक्ट कर रखा, अपने कंपनी का नाम डाल दूंगा। फिर इंडस्ट्री पूछा जाता है भाई इंडस्ट्री किस टाइप, यानी प्राइवेट सेक्टर है या फिर आपका यहाँ पर गवर्नमेंट सेक्टर, आप उसको सेलेक्ट कर लेंगे। इसके जस्ट बाद देखेंगे कि आपको यहाँ पर आपकी कंपनी का ईमेल आईडी डालना है, जो कि सबसे बड़ी प्रॉब्लम होती है। कई बार मान लीजिए मैं जॉब करता हूँ, जरूरी नहीं मुझे मेरे कंपनी की ईमेल आईडी दी जाए, और यहाँ पे बताया गया है कि आपके कंपनी के ईमेल आईडी पे आपके पास एक लिंक भेजा जाएगा। तो मुझे लगता है कि भाई सबके पास तो नहीं हो, जिसके पास हो जरूर डाल दीजिएगा, जिसके पास नहीं है तो नीचे देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है don't have a official email ID.
आप इस पर क्लिक कर सकते हो। इसके बाद यहाँ पर पूछा जाएगा आपकी मंथली सैलरी। मंथली सैलरी आप अपनी यहाँ पे एंटर कर देंगे। मान चलिए कम से कम बीस हज़ार रुपये प्लस होनी चाहिए, जितनी ज़्यादा रहेगी उतनी ज़्यादा आपको लिमिट मिलने के चांसेस बढ़ जाते हैं। इसके जस्ट बाद देखें, जैसे आप कंफर्म पे क्लिक करेंगे तो आपके यहाँ पे पिन कार्ड डल चुका है, आधार कार्ड डल चुका है, आपकी सैलरी डल चुकी है, आपके एम्प्लॉयमेंट टाइप डल चुका है। अब तक आपने जितनी भी जानकारी को यहाँ पे फिलअप किया हो उस जानकारी के आधार पर आपको लिमिट दिखाई जाएगी। जैसे कि अभी हमारे केस में देख सकते हैं फिलहाल दो लाख चालीस हज़ार, दो लाख अड़तालीस हज़ार रुपये की लिमिट हमें दी गई है। और मैं आपको बताना चाहूँगा ये लिमिट मेरे लिए काफ़ी ज़्यादा है क्योंकि मेरी एलिजिबिलिटी ठीक ठाक है, सिविल स्कोर ठीक ठाक है और मेरा यहाँ पर जो क्रेडिट रिपोर्ट है या फिर क्रेडिट हिस्ट्री है वो ज़्यादा ही स्ट्रॉन्ग है। मतलब टाइम से पैसा, पैसा लेना, टाइम से रीपेमेंट करना, ये सबसे प्लस पॉइंट है मेरे लिए। हो सकता है कि ये लिमिट किसी को कम मिले, किसी को ज़्यादा मिल सकती है और ये भी हो सकता है शायद किसी का रिजेक्ट भी हो जाए क्योंकि ये सबकी प्रोफाइल अलग अलग डिपेंड करती है। फिलहाल जैसे मान लीजिए मुझे यहाँ पर दो लाख अड़तालीस हज़ार रुपये का लोन दिया जा रहा है तो ये मैक्सिमम लोन का लिमिट हो गया मेरे लिए, मेरे लिए और इसको मिनिमम करके मैं तीस हज़ार रुपये तक का भी ले सकता हूँ। और ट्यूनर टाइम के बारे में बात करूँ, यानी कि अगर हम दो लाख अड़तालीस हज़ार रुपये ही लेना चाहते हैं क्योंकि इतनी लिमिट मिल गई है, अगर पूरे पूरे पैसे को ही लेना चाहते हैं क्योंकि भाई जल्दी आसानी से पैसा मिलता नहीं है लोन इस तरीके से, अगर मिल रहा है मैं पूरे पैसे ही लेना चाहता हूँ तो मुझे छत्तीस महीने तक का टाइम दिया जाएगा। छत्तीस महीने के अगर मेरे को टाइम दिया जाएगा तो देखेंगे हर महीने जो ईएमआई आएगी दस हज़ार चार सौ पाँच रुपये आएगी। सो अभी तक हमें ये क्लियर नहीं हो पाया कि कितना रेट ऑफ इंटरेस्ट लग रहा है, कितना महंगा पड़ेगा, कितना हमारे बैंक अकाउंट में आएगा, ये जानना बहुत ज़्यादा जरूरी है ताकि हम एक कैलकुलेशन करके देख पाएंगे कि भाई हमारे लिए कितना सस्ता कितना महंगा पड़ रहा है। हो सकता है किसी का अमाउंट ये कम हो ज़्यादा हो, लेकिन एक बार हमें सारा सारा आइडिया लग जाएगा। फिलहाल हम क्या करेंगे, इसी छत्तीस महीने जो ईएमआई दिखाई जा रहा है इस पर हम क्लिक कर देंगे। जैसे हमने क्लिक किया तो आप यहाँ पे देख पाएंगे हमें बताया गया कि भाई कि जो अमाउंट आपके बैंक अकाउंट में आप रिसीव कर पाएंगे वो पूरे पूरे दो लाख अड़तालीस हजार रुपए कर पाएंगे। प्रोसेसिंग फीस यहाँ पे देखेंगे आठ हजार छह सौ पचपन रुपए लगेगी। जीएसटी के बारे में बात करें तो एक हजार पांच सौ सत्तावन रुपए लगेगी। ईएमआई प्रोटेक्शन प्लान आपको देखने को मिलेगा और आप इस पर टिक कर देते हो तो आपको यहाँ पर एक्स्ट्रा चार्जेस पे करना पड़ेगा। मुझे लगता है कि आपको इसकी जरूरत नहीं है तो आप इस पर बिल्कुल भी क्लिक मत करिएगा। जो लोन का अमाउंट टोटल बन जाता है आप देखेंगे दो लाख अट्ठावन हजार दो सौ बारह रुपये हो जाता है। और कई बैंकों में आप देखोगे जो लोन का अमाउंट अप्रूवल होगा उसमें से आपको माइनस करके पैसा दिया जाता है। इसमें क्या है, माइनस करके नहीं दिया गया बल्कि जो आपको एक्स्ट्रा पैसे देने हैं उसमें ऐड कर दिया गया है। तो फिलहाल अभी देखेंगे कि जो आपकी हर महीने की ईएमआई आएगी वो दस हजार चार सौ पाँच रुपये आएगी। अगर हम महीने के बारे में बात करें तो हमने यहाँ पे छत्तीस महीने सेलेक्ट कर रखा है। रेट ऑफ इंटरेस्ट के बारे में बात करें तो यहाँ पे छब्बीस परसेंट का रेट ऑफ इंटरेस्ट पे करना पड़ेगा, जो कि बहुत ज़्यादा सस्ता भी नहीं बहुत ज़्यादा महंगा भी नहीं है। अगर मैं कई और बैंकों से कंपेयर करके देखूं तो मुझे लगता है कि अठारह परसेंट बीस परसेंट के अंदर आपको लोन मिल जाता है। हालांकि छब्बीस परसेंट मिला जो कि अपने आप में ज़्यादा है, लेकिन हम किसी अगर एप्लीकेशन से अगर कंपेयर करके देखें जो एप्लीकेशन मार्केट में आती है उनसे तो ये सस्ता है, क्योंकि उनसे अगर, अगर मान लीजिए आपको पच्चीस परसेंट मिलेगा ना तो भी महंगा पड़ेगा, क्योंकि उसमें processing fees, GST, stamp duty, फिर उसके बाद प्लेटफॉर्म फीस, पता नहीं क्या क्या चीज़ें लगा दी जाती है और बाद में क्या होता है आप पेमेंट भी वापस करो तो भी आपको हरासमेंट किया जाता है। तो फिलहाल अगर मैं यही कहूँगा कि अगर आपको बहुत ज़्यादा इमरजेंसी हो तो ही आप लोन लो, चाहे कहीं से भी लो, लेकिन लोन लेने से पहले आप ट्राई करो किसी बैंक से लोन लो। फिलहाल जैसे अगर हमने सारा कुछ देख लिया, मुझे लगता है भाई चलो ठीक है हमें लेना ही है, तो हम सिंपल से नीचे की तरफ आएंगे। लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि ना भाई लोन लेने से पहले एक बार कैलकुलेशन करके ये देख लेते हैं कि हमें कितना महंगा पड़ रहा है। तो सिंपल से मैं कैलकुलेटर पर जाता हूँ, जो इसकी ईएमआई आती है हर महीने के, मैं ईएमआई पहले यहाँ पे एंटर कर लेता हूँ। जो इसकी ईएमआई आएगी दस हजार चार सौ पाँच रुपये आएगी। हम इसको यहाँ मल्टीप्लाई कर लेते हैं छत्तीस में, तो टोटल देखेंगे तीन लाख चौहत्तर हजार पाँच अस्सी रुपए हम इनको वापस करेंगे। अब जो हमारे बैंक अकाउंट में पैसा आता है दो लाख अड़तालीस हजार रुपए, हम उसको यहाँ पे इसमें माइनस करेंगे तो आप देखेंगे कि भाई एक लाख छब्बीस हजार पांच सौ अस्सी रुपए छत्तीस महीनों हम इनको फालतू पे करेंगे, जब दो लाख अड़तालीस हजार रुपए का लोन हम यहाँ पे IDFC first bank से लेने वाले हैं। तो एक तरह से आपको मोटा मोटा कैलकुलेशन देखने को मिल गया, महंगा पड़ रहा है, लेकिन ये ध्यान रखिए जब आप लोन लेते हो ज्यादा समय के लिए लोगे ना तो और ही ज्यादा महंगा हो जाता है। तो कोशिश करना कि आपको जितने लोन की जरूरत हो, अमाउंट की जरूरत हो, भले लिमिट ज्यादा मिल जाए तो भी उसमें से उतना ही लेना जितनी जरूरत हो। उसके बाद ये भी ध्यान रखना जितने समय में आप उसको वापस कर सको तो उतना ही टाइम आप यहाँ पे सेलेक्ट करिएगा। फिलहाल जैसे मुझे लगता है भाई सारा कुछ ठीक है, मुझे यहाँ पे लोन लेना है, तो यहाँ पर आने के बाद आपको अपना सपोज नेम वगैरह एंटर कर देना है। इसके बाद नीचे की तरफ आएंगे, आपको यहाँ पर टर्म कंडीशन का बॉक्स मिलेगा, इस पर आप सिंपल से क्लिक कर देंगे। आपके मोबाइल नंबर पर ओटीपी आएगा, ओटीपी डाल देंगे। इसके बाद देखेंगे जो आपका करंट एड्रेस है आपको देखने को मिल जाएगा। इसके बाद आपसे ये पूछा जाता है भाई जो करंट एड्रेस है और जो आपका रेसिडेंटल एड्रेस है दोनों अगर सेम है तो आप येस पे क्लिक करिए, नहीं तो आप इसको नो पे क्लिक कर सकते हैं। और इसके बाद जो आपका ऑफिस का एड्रेस है, हो सकता है कि आप अपना बिजनेस कर रहे हो, हो सकता है कि आपका जहां पर आप रहते हो वहीं आप अपने कंपनी में काम करते हो, तो आप सिंपल सा येस पे क्लिक कर देंगे, नहीं तो आप यहाँ पे नो पे क्लिक कर सकते हो। इसके जस्ट बाद सिंपल आपको यहाँ पे कंफर्म पे क्लिक कर देंगे तो आपके बैंक अकाउंट में पैसा आएगा। लेकिन अभी भी ये स्टेप कंप्लीट नहीं हुआ है और मैं आपको ये जानकारी शेयर करना चाहूंगा कि जब मैं यहाँ पर एक नए कस्टमर की तरह लोन को अप्लाई कर रहा हूँ ना, तो ये लोन का अमाउंट मुझे काफी ज्यादा महंगा लग रहा है, जबकि मैंने इनके एप्लीकेशन से जब मैंने लोन लिया हुआ है वो करीब सोलह साढ़े सोलह परसेंट के आसपास पड़ा हुआ है और यहाँ पे छब्बीस परसेंट लिया जा रहा है। अभी छब्बीस परसेंट इसलिए लिया जा रहा है कि अगर एक नया कस्टमर है, हो सकता है कि उसका पहले से कोई रिलेशन नहीं है, इसकी वजह से ये महंगा पड़ रहा है। अगर मुझे ये लोन अभी आगे लेना होगा तो मैं अपने बैंक अकाउंट को डालूंगा, डिटेल को वेरीफाई करूंगा, अपने बैंक अकाउंट ट्रांसफर कर लूंगा। और ये सकता है कि भाई अगर आपका कोई पहले रिलेशन नहीं है या फिर आपका सिविल ठीक ठाक नहीं है तो हो सकता है कि आपको यहाँ पे इनकम प्रूफ देकर के वेरीफाई करना पड़ेगा। लेकिन मुझे लगता है अगर मेरे, अगर आप मेरी जगह पे होगे शायद इस लोन को बिल्कुल भी नहीं लोगे, क्योंकि आपको ऑलरेडी मतलब डेढ़ एक लाख साठ हज़ार रुपये तक का लोन जब आपको यहाँ पे इनके एप्लीकेशन में इतने सस्ते मिल रहा है तो इतने महंगे में लेने का कोई मतलब नहीं बनता। ये प्रोसेस मैंने सिर्फ इसलिए बताया ताकि जिनका अकाउंट हो, जिनके पास क्रेडिट कार्ड हो या ना हो, तो भी वो लोन को यहाँ पे अप्लाई कर सके, उनके लिए मैंने ये सारा ऑप्शन यहाँ पे बता दिया है। लेकिन ध्यान रखिए, हो सकता है आपका लोन भी रिजेक्ट हो सकता है, हो सकता है आपसे यहाँ पे इनकम प्रूफ मांगा जाए। अगर लोन के लिए अप्लाई करते हो तो एक बार प्लीज comment कर जरूर बताइएगा कि आपको यहाँ पर क्या चीज़ देखने को मिली। और एक बात बताना चाहूँ, बाय the way अगर आपको यहाँ पे लोन नहीं मिलता है ना तो आप छोटे मोटे लोन के लिए पहले ट्राई करो, उसको रीपेमेंट टाइम से करो, फिर आपको बड़ा लोन मिल जाएगा। जैसे दो एप्लीकेशन है, जैसे आपका ब्रांच हो गई या फिर आपका यहाँ पर ट्रू बैलेंस हो गई, ये एप्लीकेशन है। मजबूरी में अगर आप लेने ही वाले तो आप इन एप्लीकेशन छोटा सा लोन लीजिए। इन दोनों का मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, आप यहाँ पे लोन लोगे दो चार पाँच हज़ार रुपये लोन मिलेगा, लेना आप उसको टाइम से रिपेमेंट कर देना। इसके अग-, इसके बाद आप अगली बार वहां से लाख रुपए तक का लोन ले सकते हो, जिसके लिए कोई भी इनकम प्रूफ देने की आपको जरूरत नहीं पड़ेगी। फिलहाल इस वीडियो में मैंने बताने की पूरी कोशिश करी कि आप किस तरीके से IDFC first bank में पर्सनल लोन के लिए अप्लाई कर सकते हो। अप्लाई करने का प्रोसेस जो था मैंने आपको बताया। प्लीज comment कर जो बताइएगा कि अभी आप कहां से और कितना लोन लेना चाहते हो और करंट टाइम में आपके पास कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स हैं। फिलहाल इस वीडियो के लिए एक लाइक कर दीजिएगा, चैनल सब्सक्राइब कर दीजिएगा, कोई भी डाउट हो प्लीज comment करके जरूर बताइएगा। चलिए फिर मिलते हैं किसी नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।